लड़के जितने भी स्टूडेंट जो bsc nursing करना चाहते हैं, ख़ास तौर पर आप सभी को मैं बताना चाहता हूँ, लड़कियाँ तो सबसे ज़्यादा bsc nursing कोर्स तो करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा कमेंट लड़कों का रहता है। लड़कों को ये डाउट रहता है कि सर हम जो है bsc nursing कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते, क्योंकि लड़के ये सोचते हैं कि नर्सिंग कोर्स जो है सिर्फ लड़कियों के लिए बना है, लड़के जो है नहीं कर पाएंगे। लड़कों को ये लगता है कि नर्सिंग का कोर्स है और इसमें जब नर्स का पोस्ट आएगा तो उसमें लड़कियों का सिलेक्शन होगा, इसमें लड़कों का सिलेक्शन जो है कहाँ होगा। तो ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं है। आप लड़के हैं और यदि आप bsc nursing कोर्स करना चाहते हैं, बेशक आप जो है bsc nursing कोर्स कर सकते हैं। bsc nursing कोर्स जो है मेडिकल प्रोफेशंस में बहुत ही अच्छा कोर्स है कोर्स है। आपको मैं आगे बताऊंगा कि किस तरीके से आप जो है bsc nursing कर सकते हैं, bsc nursing के बाद और किस तरीके से आप आगे की कोर्स कर सकते हैं, ड्यूरेशंस कितना होगा, फीस कितना होगा और छत्तीसगढ़ के टॉप टेन कॉलेजेस कौन से हैं और bsc nursing में गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज का फ़ीस कितना होता है, किस तरीके से सिलेक्शन होगा और छत्तीसगढ़ में bsc nursing के लिए कुल कितने सीटें हैं, काउंसलिंग जो है कब से होगा, फॉर्म फिलअप स्टार्ट होना कब से होगा, एग्ज़ाम जो है कब से होगा, आवेदन करने के प्रारंभिक डेट, आवेदन करने की अंतिम डेट, लास्ट डेट। सो हर एक जानकारी आप लोगों को किस तरीके से काउंसलिंग किया जाता है, किस तरीके से आपको भी काउंसलिंग करना है, किस तरीके से प्रक्रिया को समझना होता है, कंप्लीट पूरा ए टू जेड नॉलेज जो है, ए टू जेड जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को मिलने वाला है। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर हम सबसे पहले बात करें bsc nursing की काउंसलिंग के प्रोसेस के बारे में, फेजेस के बारे में, क्योंकि यही चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट होते हैं जिनको काउंसलिंग करना ही नहीं आता कि किस तरीके से bsc nursing में काउंसलिंग किया जाता है, इसी वजह से उनको सीटें नहीं मिल पाती। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना, उसे डेस्कटॉप मोड पर सिलेक्ट कर लेना। फिर आपको जो है W W dot C G D M E dot C O dot in लिख कर आपको सर्च कर देना और इसके बाद सबसे पहले जो लिंक रहेगा C G D M E nursing का, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने पर आप जो है C G D M E nursing counselling के साइट पर जो है आ जाएंगे। फिर आपके सामने जो है तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। प्रीवियस ईयर के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। आपको नर्सिंग 2023 ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने दो ऑप्शंस आएंगे, एक कॉलेज और एक स्टूडेंट। तो आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शंस पर जो है सबसे पहले सिंपल तो क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने जो है चार ऑप्शंस दिखाई देंगे, BSc nursing registration, BSc nursing registration, MSc nursing registration, post basic में bsc nursing, उसके बाद एडिट रजिस्ट्रेशन। आपको रजिस्ट्रेशन bsc nursing वाले ऑप्शंस पर जो है क्लिक कर लेना है। फिर काउंसलिंग वाला साइट जो है ओपन हो जाएगा। इसके बाद ये सभी ऑप्शंस आ जाएंगे जिसमें आपका लिखा रहेगा course name, student name, father name, mother name, date of birth, C G domicile, C G caste, gender, mobile number, email ID, ये सभी डालकर आपको जो है सबमिट पर सिंपल जो है क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके सामने जो है ये सभी ऑप्शंस आएंगे जिसमें आपका course name, student name, father name, mother name, date of birth है, सी जी कास्ट है, फिर आपका जो है twelfth pass out in physics, chemistry, biology and English. तो ये सभी सब्जेक्ट आपके ट्वेल्थ में थे, आपको येस वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर लेना। फिर आपको जो है अंक सूची बारहवीं के सभी से प्राप्त अंकों का आपको विवरण डालना, फिर मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी, ये सभी डालकर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपके पास एक रजिस्ट्रेशन आईडी और आपको एक पासवर्ड जो है मिल जाएगा। आपको फिर स्टूडेंट वाले ऑप्शंस पर जाना है, क्लिक कर लेना, वहाँ पर आईडी, पासवर्ड, कैप्चा कोड डालकर साइन इन पर क्लिक कर लेना। फिर आपका जो है आप पूरा डिटेल्स फिल कर लेना है। तो इस तरीके से आपका जो है काउंसलिंग हो जाएगा, क्योंकि काउंसलिंग में ही बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो गलती कर देते हैं, इसी वजह से उनको कॉलेज जो है नहीं मिल पाता। इसी वजह से मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया। आपको मैं बताना चाहता हूँ, यदि आपने एक बार काउंसलिंग किया और उस टाइम अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है, अगर आप उस गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन्स के लिए नहीं जाते हैं और जब आप एडमिशन्स के लिए नहीं जाएंगे, जब आपको सीट अलॉटमेंट होगा तो आपका सीट जो है स्वतः ऑटोमेटिक जो है निरस्त हो जाएगा, रद्द हो जाएगा। अगर उसके बाद आप अगर सोचेंगे कि अगली बार मैं फिर से सेकेंड राउंड की काउंसलिंग करूँगा, तो ऐसे में आप जो है काउंसलिंग भी नहीं कर पाएंगे, आप काउंसलिंग की प्रक्रिया से सीधा बाहर हो जाएंगे। इसलिए जब भी फर्स्ट राउंड में अगर आपको कॉलेज मिल जाता है, हाँ अगर कहीं आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो आप भले प्राइवेट कॉलेज को छोड़ सकते हैं और फिर सेकेंड राउंड के काउंसलिंग में आप जो है बने रहेंगे, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के बाद आप उस कॉलेज को छोड़ नहीं सकते और फिर सेकेंड राउंड की काउंसलिंग आप जो है नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट होते हैं जिनको इन सभी छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में जानकारी पता नहीं होता। तो एक एक चीज़ों के बारे में आपको जानकारी, एक एक चीज़ों के बारे में समझना ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप चीज़ों के बारे में जानेंगे, समझेंगे, नॉलेज इकट्ठा करेंगे, उतने ही आप लोगों के लिए बेहतर होता है। क्योंकि knowledge is a king, consistency is the king. जितना नॉलेज होगा कामयाबी उतना ही मिल पाएगा, सक्सेस भी उतना ही मिल पाएगा। बिना मेहनत किए, बिना कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी किए आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको नेम चाहिए, फेम चाहिए, पैसा चाहिए, तो उसके लिए पढ़ाई तो करना पड़ेगा। तो जिससे आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है उससे आप पीछे हटते क्यों हैं? तो छत्तीसगढ़ में जो है जल्द ही आप सभी स्टूडेंट के लिए काउंसलिंग होना अगले महीने से लगभग टाइम वाइम सब डेट वेट पूरा आ जाएगा दो हज़ार तेईस में। फिर आप सभी स्टूडेंट जो है bsc nursing के लिए काउंसलिंग जो है कर पाएंगे और आप आसानी से जो है कॉलेज कर सकते हैं। तो bsc nursing जो भी करना चाहते हैं, जिनका सपना है bsc nursing करना, आप जो है कर सकते हैं। bsc nursing में फ़ीस की बात करें तो आपका सत्तर से बहत्तर हज़ार रुपये आपका जो है एक साल का जो है फ़ीस होता है। देखिए bsc nursing में पैसा तो लगेगा, लेकिन उसके बाद जब कोर्स कंप्लीट होगा उसके बाद आपको जो है एक बहुत ही अच्छा सैलरी, एक बहुत ही अच्छा पैकेज आप लोगों को देखने को मिलेगा और धीरे धीरे ये सैलरी आपका जो है बढ़ता ही चला जाएगा।
फिर आपको किसी भी तरह से कोई भी दिक्कत होने वाला नहीं है। फिर इसमें आपको एक बेस्ट पैकेज, एक अच्छा सैलरी, एक बेहतर सैलरी जो है मिलेगा और आपकी ज़िंदगी जो है बहुत ही ज़्यादा बेस्ट हो सकता है, बेहतर हो सकता है, क्योंकि आप अपनी सिचुएशंस को, आप अपनी परिस्थिति को स्वयं बदल सकते हैं। ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आप हार्ड वर्क करेंगे, यकीन मानिए आपको सक्सेस मिलेगा, आपको कामयाबी मिलेगा, क्योंकि कामयाबी, सफलता, शोहरत तो उन्हीं लोगों को मिलेगी जो हार्ड वर्क करते हैं। तो यदि आप भी हार्ड वर्क करते हैं, यदि आप भी कड़ी मेहनत करते हैं, तो यकीन मानिए आपको भी कामयाबी मिलेगा, आपको भी सक्सेस मिलेगा। सक्सेस, कामयाबी के लिए कोई निश्चित डेट नहीं होता, बस हमें मेहनत जो है करते रहना है। तो इसी तरीके से आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। तो आने वाले समय में जब bsc nursing के लिए अपडेट्स आएगा, किस तरीके से काउंसलिंग करना है और किस तरीके से फॉर्म फिलअप, तो मैं आप सभी को ज़रूर बता दूंगा। तो जो भी स्टूडेंट यदि जो स्टूडेंट यदि P P S T, A P E T engineering के लिए, पॉलिटेक्निक के लिए, पी पी टी के लिए, पी ए टी के लिए किसी भी तरह से आवेदन करना चाहते हैं, कोर्स करना चाहते हैं, तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग, बहुत से स्टूडेंट को जो है बहुत से चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं, नहीं होता। इसलिए नॉलेज अगर आपको चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं आपको वो जानकारी प्रोवाइड्स करा दूंगा, ताकि आपके मन में कोई भी डाउट्स ना रहे। तो कमेंट ज़रूर कीजिए, ताकि आप सभी के लिए इसी तरह से नए नए वीडियोस, नए नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड आप सभी स्टूडेंट के लिए मैं वीडियोस लेकर आ सकूं। बस अपना तैयारी अच्छे से रखो, देन आपको कामयाबी, सिलेक्शन ज़रूर मिलेगा। बस मेहनत करना और गिव अप जो है कभी भी मत करना, क्योंकि मेहनत ही है, मेहनत हमें सिखाता है कि कामयाबी क्या होता है।